हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी लोगों का एक और कमाल की वीडियो में। दोस्तों, आज हम लोग सीखने वाले हैं कि आप ms word में किसी भी प्रोजेक्ट का फ्रंट पेज यानी Cover page कैसे बना सकते हैं। और इस वीडियो के अंदर मैंने आपको Cover page बनाना इतने आसान तरीके से और सरल तरीके से बताया है कि कोई भी इस वीडियो को अगर पूरा देखता है तो वो आसानी से जो है ms word में किसी भी प्रोजेक्ट का Cover page यानी फ्रंट पेज आसानी से जो है डिजाइन कर सकता है, बना सकता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर शेयर कर दीजिएगा। चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो देखिए दोस्तों, ये जो मैंने प्रोजेक्ट का Cover page या फिर कहें फ्रंट पेज बनाया है, ये मैंने ms word 2007 में बनाया है। अगर आपके पास ms word 2007 है तो बहुत ही अच्छी बात है। वैसे ज़्यादातर लोगों के पास जो है ms word 2007 ही होता है, लेकिन अगर आपके पास ms word 2010 या फिर उससे ऊपर के वर्जन भी हैं तो भी बहुत अच्छी बात है, क्योंकि ये सारे ऑप्शन आपको उनमें भी मिलने वाले हैं। तो यहाँ पर आपको बस वीडियो को पूरा ध्यान से देखना है, पूरा इसी तरीके से सेम प्रोजेक्ट मैं आपको बना करके दिखाने वाला हूँ। तो इसके लिए हम सबसे पहले कंट्रोल प्लस एन से एक नई फाइल लेंगे। मैंने ये नई फाइल ले ली है। नई फाइल लेने के बाद सबसे पहले जो है आपको पेज की सेटिंग करनी होगी। पेज की सेटिंग करने के लिए आपको पेज लेआउट टैब पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सबसे पहले साइज देना है। तो साइज पर क्लिक करिए और यहाँ पर जो है ए फोर साइज पर आपको क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद जो है अब आपको जो है मार्जिन वाला ये जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है पेज लेआउट टैब में, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर नैरो मार्जिन ले लेनी है। ये दोनों काम करने के बाद आपको पेज लेआउट टैब के अंदर ही जो है पेज बॉर्डर का ये जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही देखिए इस तरीके से पेज बॉर्डर का एक डायलॉग बॉक्स आएगा। इसके अंदर आपको बॉर्डर की कुछ सेटिंग करनी होगी। सेटिंग क्या करनी है, आपको सबसे पहले बॉक्स पर क्लिक करना है और ये जो स्टाइल दिया गया है सबसे नीचे जो है सबसे मोटा वाला स्टाइल इस तरीके से ले लेना है। हो सकता हो ये कलर आपका ब्लैक हो तो उससे आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। बस आपको ये ध्यान देना है कि सबसे मोटा वाला बॉर्डर यहाँ पर स्टाइल में लेना है। इसके बाद जो है आपको कलर पे क्लिक करना है। कलर में जो ये जो लाइट ब्लू का कलर है आपको जो है इस पर क्लिक कर देना है। बस यही काम करना है। इसके बाद जो है विड्थ वाला जो ऑप्शन है इसमें क्लिक करना है और सबसे लास्ट वाली जो विड्थ है साढ़े चार की आपको जो है इसे सेलेक्ट कर लेना है। बस यही छोटी सी सेटिंग करनी है। इसके बाद जो है आपको ओके पर क्लिक करना है। इतना करते ही आपके पेज में जो है इस तरीके से बॉर्डर बन जाएगा। मैं इसे कंट्रोल के साथ स्क्रॉल बार दबाऊंगा तो इस तरीके से ये जूम हो जाएगा। अब जो है हमने पेज में बॉर्डर दे दिया है और बॉर्डर काफी सुंदर भी लग रहा है। ठीक है, ये कलर अगर आप दोगे तो बॉर्डर काफी सुंदर रहेगा। अब इसके बाद जो अगला काम है वो ये है कि हमें यहाँ पर अपने स्कूल या फिर कॉलेज का स्टाइल में नेम लिखना है। अगर आप किसी कंपनी का प्रोजेक्ट Cover page बना रहे हो तो कंपनी का भी नाम लिख सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पर जो है Gulab Guru computer smart class लिखने वाला हूँ। लिखने के लिए जो है आपको सबसे पहले इंसर्ट टैब पर क्लिक करना है। आप ये देख लीजिए, इंसर्ट टैब पर क्लिक करते ही आपको जो है यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा वर्ड आर्ट का। आपको जो है इसी वर्ड आर्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पर जो थर्ड नंबर पे वर्ड आर्ट दिखाई दे रहा है आप इसे देख लीजिए, इसी वर्ड आर्ट पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद जो है यहाँ पर सीधा सीधा इसको करना है डिलीट और यहाँ पर जो है जो भी आपके स्कूल का नाम है पूरा पूरा नाम टाइप कर दीजिए, जो भी आपके कॉलेज का नाम है उसके नाम से अगर आप बनाना चाहते हो तो वो नाम टाइप कर दीजिए। अगर आप किसी कंपनी या फिर जो है किसी भी फर्म वगैरह के लिए बना रहे हो तो जो भी आप हेडिंग देना चाहते हो ना, वो हेडिंग आपको यहाँ पर टाइप कर देनी है। जैसे कि मैं यहाँ पर लिख देता हूँ GulabGuru computer smart class. लिखने के बाद आप चाहो तो इसे थोड़ा सा बोल्ड भी कर सकते हो, थोड़ा सा बोल्ड हो जाएगा। और इसके बाद चाहो तो यहाँ पर फॉन्ट स्टाइल भी चेंज कर सकते हो। जैसे कि मैं इसका जो फॉन्ट स्टाइल है, जैसे कि मैं जो फॉन्ट स्टाइल रखूंगा वो ये वाला रखूंगा। आप जो है इस फॉन्ट स्टाइल को देख लीजिए, अगर आप भी चाहो तो इसे ही सिलेक्ट कर सकते हो, ये आपके ms word में भी मिल जाएगा। इसके बाद जो है कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक कर देना है। ओके पर क्लिक करते ही आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस दिखाई देगा। अब यहाँ पर सबसे पहला काम आपको क्या काम करना है, ये जो फॉर्मेट टैब खुला हुआ है आप इसे देख सकते हो। फॉर्मेट टैब पर ही आपको जो है क्लिक करना है। अगर आप गलती से बाहर क्लिक कर दोगे तो फॉर्मेट टैब गायब हो जाएगा यहाँ से, ये आपको ध्यान देना है। तो फॉर्मेट टैब लाने के लिए दोबारा से ये जो हमने वर्ड आर्ट लिखा है इसको क्लिक करना होगा, फॉर्मेट टैब आ जाएगा। फॉर्मेट टैब के अंदर आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा टेक्स्ट रैपिंग का, आपको इस पर क्लिक करना है। और इसके अंदर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट, तो आपको जो है इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इतना काम करने के बाद जो कीबोर्ड में एरो बटन होते हैं ना, उनकी मदद से आपको जो है थोड़ा सा नीचे आना है। इतना आने के बाद यहाँ पर आपको जो है पकड़ना है, मतलब ये जो नोड बने हुए हैं इन नोड को पकड़ के माउस का लेफ्ट बटन दबा करके इस तरीके से खींचना है। नीचे की साइड में आप खींचोगे, इतना आपको कम से कम ला करके छोड़ देना है। खींचने के बाद मैं इसे थोड़ा सा जूम आउट कर लेता हूँ। आधे से ज्यादा आपको थोड़ा सा और यहाँ पर जो है इसे खींच देना है, थोड़ा सा इस तरीके से राउंड हो जाएगा। राउंड होने के बाद अभी आप देखोगे इधर भी बॉर्डर के अंदर चला जा रहा है, इधर भी। तो हम क्या काम करेंगे, एक तरफ से जो है थोड़ा सा इसे इतना जो है छोटा कर देंगे एक तरफ से, ठीक है। थोड़ा सा और कर देते हैं ताकि जब ये एडजस्ट हो तो बिल्कुल बराबर आए। इतना करने के बाद आपको जो है फॉर्मेट टैब के अंदर ही यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा अलाइन का, आप ये देख सकते हो, ठीक है। अलाइन पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर जो है सेंटर का ऑप्शन मिलेगा आपको अलाइन वाले सेक्शन में सेंटर का, आप इस पर क्लिक कर दीजिए, बिल्कुल सेंटर में देखिए इस तरीके से एडजस्ट हो जाएगा। अभी आप यहाँ पर एक चीज देखोगे, यहाँ पर आपको जो है येलो कलर का एक नोड दिखाई दे रहा है, मैं इसे जूम कर देता हूँ, आप ये नोड देख लीजिए। ये नोड पर ही आपको माउस का लेफ्ट बटन क्लिक करके थोड़ा सा ड्रैग करना है, ये काफी इंपॉर्टेंट नोड है, आप इसे अगर समझ लोगे तो जितना चाहो उतना आप इसे राउंड बना सकते हो, ठीक है। तो हम क्या काम करेंगे, माउस का लेफ्ट बटन दबा करके थोड़ा सा इसे जो है इतना लेकर आएंगे तो हमारे ख्याल से इतना अच्छा रहेगा, बाकी आपकी मर्जी है, आप इससे भी ज्यादा अगर राउंड बनाना चाहो तो बना सकते हो, मेरे ख्याल से ये काफी अच्छा है, ठीक है। इतना बनाने के बाद हमारा जो ये मेन है वो कंप्लीट हो गया है। अगर अभी भी चाहो तो ये जो जगह है वो कम आपको लग रही है तो आप इस शेप पर क्लिक करिए और यहाँ से जो है थोड़ा सा और इसको अंदर कर दीजिए। अंदर करने के बाद दोबारा से जो मैंने अलाइन वाला सेक्शन बताया था आप उस पर क्लिक कर दोगे तो ये बिल्कुल जो है सेंटर में हो जाएगा। इसके बाद जो है हमें यहाँ पर एक गोल लाइन बनानी होगी, तो गोल लाइन बनाने के लिए हमको जो है इंसर्ट टैब पर क्लिक करना है। इंसर्ट टैब पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको शेप पर क्लिक करना है। शेप पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो है आपको एक शेप मिलेगा ए आर सी शेप, आप इसे देख लीजिए। इसी शेप को आपको जो है क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद जो है आपको यहाँ पर आना है, माउस का लेफ्ट बटन दबा करके इस तरीके से आपको ड्रैग करना है। लाइन को बनाने के बाद जो है आपको यहाँ पर दो तीन ऑप्शन को समझना होगा। देखिए यहाँ पर आपको पीले पीले नोड दिखाई दे रहे हैं, इन नोड की मदद से अगर आप इसको ड्रैग करोगे नीचे की साइड में तो ये लाइन का साइज़ जो है बढ़ता है। इसके अलावा आप यहाँ पर जो है एक और नोट देख सकते हो। इस नोट पर अगर आप माउस पॉइंटर लेके जाओगे तो इस तरीके से माउस पॉइंटर हो जाएगा। इस नोट की मदद से जो है आप अपने ये जो आपने बनाया है इसको रोटेट कर सकते हो, घुमा सकते हो, ठीक है। तो इन चीज़ों को आपको समझना होगा। इन्हीं की मदद से जो है हम इसे बिल्कुल गोल बनाएंगे। तो हम जो है इसको सबसे पहले तो उठा करके बिल्कुल यहाँ पर रख देंगे, बिल्कुल सेंटर में। रखने के बाद आप इसे सेलेक्ट करिए, यहाँ पर फॉर्मेट टैब पर अलाइन वाला सेक्शन है, यहाँ पर सेंटर पर क्लिक कर दीजिए, बिल्कुल सेंटर में रहेगा, ठीक है। अब ये जो मैंने पीले वाले नोड आपको बताए हैं, इनको पकड़ के आपको इस तरीके से ड्रैग करना है, खींचना है, ठीक है। इतना आपको खींच देना है, इस तरीके से ये बन जाएगा। बनने के बाद जो है ये जो नोड आपको दिखाई दे रहे हैं, इन नोड की मदद से जो है आप इन्हें ऊपर नीचे दाएं बाएं करेंगे। हम जो है इसे और भी नीचे की साइड में इस तरीके से ड्रैग करते हैं। इन्हीं नोड को पकड़ करके आपको पूरा का पूरा इसे एडजस्ट करना है, ठीक है। इधर का भी आप इस तरह से पकड़ खींच सकते हो, इधर का भी खींच सकते हो और नीचे का भी चाहो तो इस तरीके से खींच सकते हो, ठीक है। इसके बाद जो है थोड़ा सा और इसको खींचते हैं, बिल्कुल हम लोग गोल बनाएंगे। इन्हीं नोट की मदद से जो है आपको बनाना है, इतना आपको ध्यान देना है। सेंटर में कर लोगे तो बिल्कुल सेंटर में ही बनेगा और आपको ज़्यादा दिक्कत भी नहीं होगी, ठीक है। तो हम जो है इतना बना लेते हैं। जो कीबोर्ड में एरो मदद होता है ना, उनकी मदद से भी आप जो है इसको इस तरीके से एडजस्ट कर सकते हो। अब देखिए हमारा बिल्कुल प्रॉपर तरीके से बिल्कुल राउंड बना है, ठीक है। इसी तरीके से आपको यहाँ पर थोड़ी सी मेहनत तो लगेगी, लेकिन आप जो है ये जो नोट दिए गए हैं ना, इन्हीं नोट की मदद से जो है इनको आप बिल्कुल राउंड में कर पाओगे। अब देखिए ये नोट जो है थोड़े थोड़े बाहर जा रहे हैं, तो हम क्या काम करेंगे, यहाँ से इनको पकड़ेंगे, थोड़ा सा ऊपर यहाँ तक ला करके छोड़ देंगे और ठीक यही काम यहाँ से भी करेंगे, यहाँ पर ला करके छोड़ देंगे। तो इससे क्या होगा कि अब जो है हमारा नोट जो बाहर जा रहा था वो बिल्कुल अंदर की साइड में एडजस्ट हो जाएगा। अगर आप इसको और भी थोड़ा सा बढ़ाना घटाना चाहो तो थोड़ा सा और भी बढ़ा घटा सकते हो, ठीक है। अब जो है हमारी ये लाइन बन चुकी है। हम इस लाइन पर एक बार और क्लिक करेंगे, फॉर्मेट टैब खुल जाएगा, फॉर्मेट टैब पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको जो है एक ऑप्शन दिखाई देगा शेप आउटलाइन का, आप देख लीजिए फॉर्मेट टैब में, ठीक है। आपको शेप आउटलाइन पर ही क्लिक करना है और यहाँ पर जो हमने बॉर्डर में कलर लिया था ना, वही कलर आपको लेना है, ये वाला। आप ये इसे देख लीजिए, यही वाला कलर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो है इसी के अंदर आपको एक और ऑप्शन मिलेगा विड्थ का। विड्थ पर आपको क्लिक करना है। विड्थ पर क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पर विड्थ ना थोड़ी सी मोटी कर लेनी है, इतनी इतनी मोटी कर लेनी है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कलर फील नहीं हुआ है, दोबारा से हम जो है यहाँ पर क्लिक करेंगे और कलर को फील कर देंगे। थोड़ा सा विड्थ भी मोटा हो जाएगा और कलर भी जो हमने बॉर्डर में लगाया था उसको लगा देंगे, तो हमारा जो स्टाइल है और भी सुंदर लगेगा, ठीक है। आप चाहो तो अभी भी जो है आउटलाइन में जा करके इसका कलर वगैरह और इसका जो विड्थ है, मोटाई, उसको जो है बदल सकते हो। फिलहाल इतना जो है हमारा काम हो चुका है। अब हमको जो अगला काम करना है वो यहाँ पर लोगो लगाना है। तो यहाँ पर अगर आपकी कोई कंपनी है या फिर आप अपने स्कूल कॉलेज वगैरह का लोगो लगाना चाहो तो लगा सकते हो, या फिर आप Internet से जो है सरस्वती माता जी की फ़ोटो को डाउनलोड कर सकते हो और उसको भी यहाँ पर लगा सकते हो।
या फिर अगर आप ये सब नहीं करना चाहो तो आप क्या काम करो, इंसर्ट टैब पर क्लिक करो। इंसर्ट टैब पर क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पर आपको मिलेगा क्लिप आर्ट का ऑप्शन, आप इस पर क्लिक कर दो क्लिप आर्ट पे। जैसे ही आप क्लिप आर्ट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर क्लिप आर्ट सर्च करने का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर मैंने जो है computer लिख करके जैसे ही मैं सर्च पर क्लिक करूँगा यहाँ पर क्लिप आर्ट आ जाएगा और मैं इसको वहाँ पर क्लिक करके ड्रैग करके यहाँ पर ला दूंगा तो ये क्लिप आर्ट यहाँ पर आ जाएगा। फॉर्मेट टैब पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि जो भी आप लोगे उसको टेक्स्ट रैपिंग जरूर आपको करनी है इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट। इससे ये फायदा होगा कि अब इसे आप जो है कहीं पर भी उठा करके रख सकते हो। तो इस तरीके से अगर आपके पास कोई लोगो या फोटो नहीं है तो आप इस तरीके से ms word में दिए गए क्लिप आर्ट को भी यूज कर सकते हो। फिलहाल मैं यहाँ पर जो है सरस्वती माता जी की फोटो लगाने वाला हूँ, जिसे मैंने Internet से जो है डाउनलोड किया है। आप गूगल पे जाकर के डाउनलोड कर सकते हो। और अगर आपको जो है यही वाली फोटो चाहिए जो मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रहा हूँ तो आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा और टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप उस पर क्लिक करके उस फाइल को भी डाउनलोड कर सकते हो। तो उस फोटो को यहाँ पर लाने के लिए मैंने जो अपने computer में डाउनलोड की है, हमें इंसर्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा पिक्चर का, हमें पिक्चर पर क्लिक करना है। पिक्चर पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से ऑप्शन दिखाई देगा। जहां पर भी आपने अपनी फोटो को रखा है वहां से आपको अपनी फोटो को सिलेक्ट कर लेना है। था हम इसे ही जो है यूज करने वाले हैं। हम इसे सेलेक्ट करके ओपन पर क्लिक कर देंगे, फोटो यहाँ पर आ जाएगी। इसके बाद जैसे ही आप फोटो आएगी तो देखोगे फॉर्मेट टैब खुल जाएगा। फॉर्मेट टैब के अंदर मैंने आपको बताया है कि जो भी टेक्स्ट या फिर जो भी फोटो आप लोगे तो उसको टेक्स्ट रैपिंग करना बिल्कुल भी ना भूलें। इससे ये फ़ायदा होता है कि आप अपनी फ़ोटो को कहीं पर भी जो है उठा करके रख सकते हो। टेक्स्ट रैपिंग करने के बाद ये फोटो ऊपर आ जाती है। अब जो है हम यहाँ पर फोटो को लाने के बाद ये जो नोड बने हुए हैं इनकी मदद से जो है फोटो को थोड़ा सा और बड़ा करेंगे अपनी इच्छा अनुसार जितना हमको यूज करना है। और इसको जो है एरो मदद से, जो कीबोर्ड में एरो होते हैं कि उनकी मदद से बिल्कुल सेंटर में रख देंगे। तो इस तरीके से जो हमारी फोटो भी यहाँ पर लग जाएगी। यही वाली फोटो मैं टेलीग्राम चैनल पर दे दूंगा, आप आसानी से जो है उसको डाउनलोड करके यूज कर सकते हो। इसके बाद जो है यहाँ पर आपने देखा होगा कि मैंने डिजाइन भी बनाया था, तो वो डिजाइन आपको जो है यहाँ पर ms word में नहीं मिलने वाला है। आप चाहो तो बाय डिफॉल्ट इंसर्ट टैब पर क्लिक करके शेप्स में जाकर के यहाँ पर काफी सारे शेप के डिजाइन हैं, आप इन शेप से अलग डिजाइन बना सकते हो। लेकिन जो मैंने डिजाइन यूज किया है वो मैंने Internet से डाउनलोड किया है। फिलहाल जो मैं यूज करने वाला हूँ वो भी मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर दे दूंगा, आप जो है डायरेक्ट उसको डाउनलोड करके यूज कर सकते हो। तो उसको भी लाने के लिए हम जो है इंसर्ट टैब पर पिक्चर पर क्लिक करेंगे, इस तरीके से आ जाएगा। जहां पर आपने जो है डिजाइन को रखा होगा आप उसको जो है सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद जो है इंसर्ट पर क्लिक करेंगे, डिजाइन हमारे सामने आ चुका है। इसको भी जो है हम लोग फॉर्मेट टैब पर जाकर के text wrapping in front of text कर देंगे। और ये जो नोड बने हुए हैं इनकी मदद से जो है हम इसको थोड़ा सा छोटा करेंगे, छोटा करेंगे थोड़ा सा और, और यहाँ पर जो है आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा नोड वाला, इस नोड पे लेके जाओगे तो आप इसको जो है इमेज को थोड़ा सा घुमा सकते हो इस तरीके से। इमेज को घुमाने के बाद जो है हम यहाँ पर बिल्कुल इसको एडजस्ट करने की कोशिश करेंगे।
जो हमारा कॉर्नर का डिज़ाइन था वो पूरी तरीके से एडजस्ट हो चुका है, आप यहाँ पर देख सकते हो। अब हम क्या काम करेंगे, इसी डिज़ाइन पर फिर से एक बार क्लिक करेंगे, कंट्रोल डी से एक और इसका डुप्लीकेट बना लेंगे। डुप्लीकेट बनाने के बाद हम यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर आने के बाद फॉर्मेट टैब में आपको यहाँ पर रोटेट का ऑप्शन मिल जाएगा। इस पर क्लिक करते ही आपको यहाँ पर जो है फ्लिप हॉरिजॉन्टल का ऑप्शन मिल जाएगा। आप इस पर क्लिक करिए, डिजाइन कुछ इस तरीके से घूम जाएगा। और जो कीबोर्ड में एरो बटन होते हैं ना, उनकी मदद से जो है आप इसको धीरे धीरे करके इस तरीके से एडजस्ट भी कर सकते हो। ये बिल्कुल इस तरीके से एडजस्ट हो जाएगा। अब हमको क्या काम करना है, ऊपर का हमारा डिजाइन जो है पूरा कंप्लीट हो चुका है, जैसा कि आप देख सकते हो। और ये जो हमने कॉर्नर में डिजाइन लगाए हैं इनको हमें नीचे भी लगाना है, तो हम फिर से इसका जो है डुप्लीकेट करेंगे कंट्रोल डी से। ये डुप्लीकेट बन गया है जैसा कि आप देख सकते हो। और मैंने आपको बताया फॉर्मेट टैब में जाकर के रोटेट कर देंगे और इस बार जो है वर्टिकल में कुछ इस तरीके से रोटेट करेंगे तो ये यहाँ पर आ जाएगा। फिर हम जो है इसको उठा करके और जो कीबोर्ड में एरो की होती है उनकी मदद से जो है बिल्कुल सही तरीके से इसको यहाँ पर भी एडजस्ट कर देंगे। देखिए ये भी जो है यहाँ पर एडजस्ट हो जाएगा। अभी भी चाहो तो आप थोड़ा बहुत एडजस्ट करना चाहो तो आराम से इस तरीके से एडजस्ट कर सकते हो। तो हमारा ये भी यहाँ पर कॉर्नर में डिजाइन बन जाएगा। फिर से हम क्या काम करेंगे, इस पर क्लिक करके कंट्रोल डी से जो है हम इसको डुप्लीकेट कर लेंगे और यहाँ पर ला करके और इसके बाद फॉर्मेट टैब पर क्लिक करेंगे। इसको सेलेक्ट करोगे तभी फॉर्मेट टैब खुलेगा, अगर बाहर क्लिक कर दोगे तो देखोगे फॉर्मेट टैब गायब हो जाएगा। तो हम इस पर क्लिक करेंगे, फॉर्मेट टैब पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर मैंने आपको बताया इसको रोटेट कर देंगे और इसको जो है हम लोग नब्बे डिग्री पे इस तरीके से रोटेट कर देंगे और इस और इसको भी जो है इस तरीके से एडजस्ट कर देंगे। अब जो है हमारा कॉर्नर का डिजाइन पूरी तरीके से एडजस्ट हो चुका है, जैसा कि देख सकते हो पूरा डिजाइन हमने तैयार कर लिया है। बस हमारा काम है यहाँ पर लिखने का। तो लिखने के लिए हमको जो है इंसर्ट टैब पर क्लिक करना है, जैसा कि आप देख सकते हो इंसर्ट टैब पर क्लिक करने के बाद आपको शेप्स पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक शेप्स मिलेगा टेक्स्ट बॉक्स करके, आप इसे देख लीजिए। इसी टेक्स्ट बॉक्स शेप को आपको जो है सेलेक्ट करना है, पहला वाला शेप, इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद जो है अब यहाँ पर आइए, माउस का लेफ्ट बटन दबा करके कुछ इतना दूर तक आप अपने टेक्स्ट बॉक्स को ड्रॉ कर दीजिए। टेक्स्ट बॉक्स को ड्रॉ करने के बाद जो है अब आपको होम टैब पर आना है और इसके जो फॉन्ट का साइज है उसको जो है लगभग 26 के करीब कर देना है। कितना, 26 के करीब कर देना है, तो फॉन्ट साइज थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा और इसको जो है थोड़ा सा बोल्ड कर देना है। और यहाँ पर हम लिखेंगे सेशन, शिफ्ट के साथ क्लोन दबाएंगे, इसके बाद माइनस का सिंबल दबाएंगे, इस तरीके से सिंबल बन जाएगा। स्पेस बटन दबाएंगे और यहाँ पर 20 टाइप करेंगे और शिफ्ट के साथ जो माइनस वाला बटन है उसको दबाओगे तो अंडर स्कोर इस तरीके से बनेगा, ठीक है। थोड़ा दूर तक अंडर स्कोर बनाएंगे। इसके बाद जो है स्मॉल में हम लोग जो है 2 टाइप करेंगे, फिर से जो है स्पेस बटन दबाएंगे और फिर से जो है 2000 यहाँ पर टाइप करके अंडर स्कोर वाला बटन शिफ्ट के साथ दबाएंगे माइनस वाला, तो इस तरीके से जो है अभी भी हम जो है यहाँ पर क्लिक करके थोड़ा सा इसको भी जो है एडजस्ट कर देते हैं, दोनों बराबर रहेगा तो सही रहेगा। अब जो है हमने सेशन 2000 2000 यहाँ पर भी लिख दिया है, यानी 2023 से लेकर के 2024 हम यहाँ पर डाल सकते हैं, वो हमारे ऊपर है। इसके बाद जो है हम लोग एंटर की को प्रेस करेंगे, नीचे की साइड में आएंगे। अब यहाँ पर मैं लिखूंगा नेम, इसके बाद जो है क्लोन का सिंबल बनाएंगे, माइनस का सिंबल, स्पेस बटन दबाएंगे, शिफ्ट के साथ माइनस वाले बटन को दबा लोगे तो अंडर स्कोर का चिन्ह इस तरीके से बनता हुआ आपको मिल जाएगा। इतना सिंबल बनाने के बाद फिर से एंटर की को प्रेस करेंगे। अब यहाँ पर लिखेंगे हम लोग क्लास, क्लोन का सिंबल बनाएंगे, माइनस का सिंबल बनाने के बाद स्पेस बटन को दबाएंगे और शिफ्ट बटन को दबाने के बाद इस माइनस वाला बटन दबाओगे तो इस तरीके से अंडर स्कोर का सिंबल बनता है और ये भी हम लोग यहाँ तक बना लेंगे। फिर से एक बार एंटर की को दबाएंगे, यहाँ पर हम लिखेंगे रोल नंबर और फिर से शिफ्ट के साथ जो है अंडर स्कोर का बटन दबा करके यहाँ तक इसको जो है लाइन बना करके छोड़ देंगे। एंटर की को फिर से दबाएंगे और यहाँ पर हम लोग लिखेंगे इस बार सब्जेक्ट, कोलन का सिंबल माइनस का सिंबल दबाने के बाद स्पेस बटन दबाने के बाद यहाँ पर जो है दोबारा से अंडर स्कोर हम लोग इस तरीके से बना लेंगे। तो ये जो है हमारा इतना जो है कंप्लीट हो गया है। तो अभी के टाइम में आप देखोगे कि जो भी हमने चीज़ें लिखी हैं कुछ इस तरीके से दिखाई दे रही है। अब हम क्या काम करेंगे, इस टेक्स्ट बॉक्स को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर जो है फॉर्मेट टैब पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप जो है टेक्स्ट बॉक्स को सिलेक्ट करोगे फॉर्मेट टैब खुल जाएगा। इस पर क्लिक करने के बाद जो है शेप फिल पर क्लिक करेंगे। शेप फिल पर क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा नो फिल का। तो आपको क्या काम करना है, नो फिल पर क्लिक कर देना है। इससे क्या होगा कि शेप के अंदर कोई कलर नहीं रहेगा। इसके बाद जो है आपको फॉर्मेट टैब में ठीक नीचे ही शेप का आउटलाइन मिल जाता है, जैसा कि आप देख सकते हो, उस पर क्लिक करोगे और यहाँ पर भी जो है आपको शेप की आउटलाइन नो आउटलाइन कर देनी है, ठीक है। इसके बाद आप देखोगे कि यहाँ से जो है शेप की आउटलाइन और इसके अंदर का जो कलर है वो सब कुछ यहाँ से हट चुका है। दोबारा से जो है शेप को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर फॉर्मेट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको अलाइन पर क्लिक करके इसको सेंटर पर क्लिक कर देना है। इससे ये फायदा होगा कि ये जो आपने टेक्स्ट बॉक्स लिया है ये बिल्कुल सेंटर में रहेगा। अब हमको जो है यहाँ पर डेट लिखनी है, तो डेट लिखने के लिए दोबारा से इंसर्ट टैब पर क्लिक करके टेक्स्ट बॉक्स को ले लेंगे और यहाँ पर जो इस तरीके से ड्रॉ कर देंगे और इसके अंदर हम लोग लिखेंगे डेट। डेट लिखने के बाद इस टेक्स्ट बॉक्स को सेलेक्ट करना है और यहाँ पर जो फॉन्ट साइज है ना उसको मैंने आपको बताया है कि 26 कर लेना है और इसे बोल्ड कर देना है। तो 26 करने के बाद बोल्ड करने के बाद अगर ये इस तरीके से छिप रहा है तो आपको एक छोटा सा काम करना है कि इस टेक्स्ट बॉक्स को थोड़ा सा नीचे की साइड में ड्रैग कर देना है इस तरीके से, तो डेट लिखा हुआ साफ साफ दिखाई देगा। अभी जो है ये देखोगे ये जो टेक्स्ट बॉक्स है उसमें जो है आउटलाइन भी आ रही है, उसके अंदर कलर भी है। तो हम सेम टेक्स्ट बॉक्स को सेलेक्ट करेंगे, फॉर्मेट पे क्लिक करेंगे और यहाँ से नो फिल कर देंगे और यहाँ से नो आउटलाइन, तो यहाँ से आउटलाइन और फिल दोनों हट जाएगा। और इस टेक्स्ट बॉक्स को नीचे की साइड से थोड़ा सा छोटा कर देंगे और इस पर क्लिक करने के बाद जो है जो एरो बटन होते हैं उसकी मदद से जो है इसको थोड़ा सा ऊपर जो है यहाँ तक ला करके छोड़ देंगे। अब इस टेक्स्ट बॉक्स का हम लोग डुप्लीकेट बनाएंगे। कंट्रोल बटन को दबा के रखिए, माउस पॉइंटर प्लस जैसा बन जाएगा। माउस पॉइंटर के बगल में शिफ्ट बटन साथ में दबा, दबा लोगे तो बिल्कुल सीधे में जो है ये डुप्लीकेट बनेगा। इसके बाद माउस का लेफ्ट क्लिक छोड़ दीजिए और ये देखिए डुप्लीकेट बन जाएगा। अब आपको यहाँ पर लिखना है सिग्नेचर, तो इसको हम जो है डिलीट करते हैं। सिग्नेचर लिख दिया है हमने, थोड़ा सा सिग्नेचर छिप रहा है तो हम इसको थोड़ा सा इधर खींचेंगे तो सिग्नेचर पूरा पूरा आ जाएगा। हमने जो है डेट और सिग्नेचर दोनों लिख दिया है। अब हमें क्या काम करना है कि सिग्नेचर जो हमने लिखा है उसके ऊपर एक थोड़ी छोटी सी लाइन हमको बनानी है और डेट के नीचे लाइन बनानी है। तो लाइन बनाने के लिए हम जो है इंसर्ट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर शेप पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो है आपको लाइन टूल मिल जाएगा। लाइन टूल को सिलेक्ट करिए और शिफ्ट बटन को दबा करके इस शेप को जो है इस तरीके से लाइन को ड्रैग करिए तो देखिए लाइन बन जाएगी।
लाइन का जो है आउटलाइन थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं, यहाँ से हम लोग इतना मोटा थोड़ा सा कर लेंगे और इसी का जो है कंट्रोल डी से हम लोग डुप्लीकेट करेंगे और डुप्लीकेट करने के बाद जो है ये जो सिग्नेचर हमने लिखा है इसके ऊपर ला करके यहाँ पर एडजस्ट कर देंगे। तो दोनों जगह जो है हमारी लाइन भी इस तरीके से बन जाएगी, जैसा कि आप देख सकते हो। अभी के टाइम में आप देखोगे कि हमारा जो प्रोजेक्ट का फ्रंट पेज था यानी Cover page था वो पूरी तरीके से बन करके तैयार हो चुका है। अभी भी अगर आपको कोई चीज़ करेक्शन करना है, जैसे इसका साइज वगैरह बढ़ाना है, तो आप इस तरीके से अभी भी जो है जो भी इसमें करेक्शन वगैरह करना चाहो अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। जैसे कि आप देखोगे ये जो हमने लाइन बनाई है इस तरीके से राउंड, ये थोड़ी सी कम हाईलाइट हो रही है, तो हम इसे सेलेक्ट करेंगे, फॉर्मेट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो है इसकी आउटलाइन को थोड़ा सा और मोटा कर देंगे इतना, ताकि और भी अच्छे तरीके से हाईलाइट हो। और दोस्तों आप चाहो तो इसके अंदर कलर भी भर सकते हो। कलर भरने के लिए आपको पेज लेआउट टैब पर क्लिक करना है, इसके अंदर आपको पेज कलर पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको काफ़ी सारे कलर मिलेंगे, जो भी कलर आपको पसंद है बस आप उस पर क्लिक कर दीजिए, ऑटोमेटिक जो है आपके पेज में कलर आ जाएगा। और अब जो है आप इसे प्रिंट कर सकते हो या फिर जो है कंट्रोल एस दबाओगे और आप जो है इसे अपने कंप्यूटर में कहीं पर भी जो है सेव करके रख सकते हो। जैसे कि हम लोग जो है इसे डेस्कटॉप पर सेव कर लेते हैं, डॉक्यूमेंट थ्री नाम से मैं इसे सेव पर क्लिक कर दूंगा। अब ये जो है हमारे डेस्कटॉप पर सेव हो चुका है। तो दोस्तों इस तरीके से आप ms word में किसी भी प्रोजेक्ट का फ्रंट पेज यानी कि Cover page बना सकते हो। बहुत ही आसान तरीके से मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप करके सारी जानकारियां बताई है। उम्मीद करूंगा आपने जो है ms word में Cover page यानी फ्रंट पेज बनाना सीख लिया होगा। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है तो आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएंगे, मैं आपकी जरूर हेल्प करूंगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी है, तो ये वीडियो आप जरूर लाइक करिए, साथ में अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि उनका भी फायदा हो सके। चैनल पे अगर पहली बार हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।